माना अगम अगाध सिंधु है, संघर्षों का पार नहीं है। माना अगम अगाध सिंधु है, संघर्षों का पार नहीं है, किंतु डूबना मझधारों में साहस को स्वीकार नहीं है। Good afternoon friends, fellow toppers, media persons and faculties of KSG. आज मैं अपनी जर्नी शेयर करूंगा आपसे। मेरी जर्नी केवल ये एक साल की नहीं है, मैं हमेशा मेरे माइंड में था ये कि मुझे upsc करनी है और केवल ias बनना है, लेकिन उसके चक्कर में मैंने अपना कभी स्कूल लाइफ वेस्ट नहीं किया। College life I enjoy to the fullest. मैं कॉलेज लाइफ में स्टूडेंट एक्टिविज्म में था, लिटरेरी इवेंट्स में पार्टिसिपेट करता था। इंदौर क्विज क्लब मैंने फाउंड किया जिसमें आज अराउंड 250 मेंबर्स हैं और उसके मेंबर्स हर कॉलेज में हैं इंदौर में। और डिबेट्स में पार्टिसिपेशन करना और इलोकेशन में, पैनल डिस्कशन में, मैंने कॉलेज में everything, I did everything which I could. तो मेरा एडवाइस ये होगा कि आप प्रिपरेशन के लिए अपनी कॉलेज लाइफ को रून ना करें और कॉलेज लाइफ को फुल्ली एंजॉय करें। उसके बाद प्रिपरेशन का आप सोचें कि प्रिपरेशन कैसे करनी है। तो जब मैंने अपने कॉलेज लाइफ ख़त्म किया और I did graduation from I I P S D A V V Indore and then I shifted to Delhi. तो जब मैं दिल्ली आया तब बहुत सारी सामने मिथ्स थी कि upsc में अराउंड 5 टू 6 अटेम्प्ट्स लग जाते हैं और एक अटेम्प्ट में तो हो ही नहीं सकता, ऑप्शनल का प्रिपेयर करोगे, प्रीलिम्स कैसे करोगे, क्या बुक सोर्स होगी। पर उसके लिए मैं किसी टॉपर्स मीट में नहीं गया, कोई बुक लिस्ट किसी की देखी नहीं। मुझे जो बुक लिस्ट अच्छी लगी वो मैंने अपना बुक लिस्ट पहले ही चार्ट आउट किया और उसके बाद मेरा ये एम था कि नवंबर तक मैं अपना पूरा बुक लिस्ट जो मैंने बनाया है उसको ख़त्म करूँ और उसके बाद रिवीजन करूँ। तो मेरा फोकस हमेशा मल्टीपल रिवीजन्स पे था और हर बुक का, जैसे लक्ष्मीकांत है तो उसका मैंने 25 टू 30 टाइम्स रिवीजन किया, मॉडर्न इंडिया जो स्पेक्ट्रम की है उसका 25 टू 30 टाइम्स रिवीजन किया और हर चीज़ के लिए मैंने ज़्यादा से ज़्यादा सोर्सेज भी पढ़े। I will not exaggerate, but मैंने जैसे एंशिएंट हिस्ट्री है तो उसके लिए मैंने आर एस शर्मा की N C R T, C C R T के नोट्स और पिंक बुक जो होती है एन सी आर टी की वो, लूसेंट और नितिन सिंघानिया। <laughs> तो मैंने जितना पढ़ना पढ़ा उसका रिवीजन भी किया, ऐसा नहीं है कि सारे सोर्सेज केवल पढ़े मैंने। फिर मेरा ये फोकस था कि जब लास्ट के 2 और 3 मंथ्स बचे थे तो मैं I try to solve as many test series as I could. So I solve around 120 और 130 पेपर्स ऑफ वेरियस कोचिंग्स। और मेरा आपको भी एडवाइस होगा प्रीलिम्स के लिए कि अभी आप जितने भी टेस्ट सीरीज सॉल्व करना चाहें करें, लेकिन जब 10 दिन बचेंगे एग्जाम के तो उन 10 दिनों में जो प्रीवियस ईयर के पेपर्स हैं upsc के, उनको प्रीवियस 10 ईयर्स के पेपर्स आप सॉल्व करें और हर दिन एक पेपर सॉल्व करें सुबह। उससे आपका माइंड सेट ऐसा फ्रेम हो जाएगा कि upsc कैसे क्वेश्चन पुटअप करता है और कैसे आपको फंसाने की कोशिश करता है हर क्वेश्चन में, जैसे नॉट ओनली इफ बट। तो इसको, इसके लिए आप लास्ट 10 डेज में सुबह सुबह रोज़ एक एक प्रीवियस ईयर के पेपर सॉल्व करें, उससे आपके प्रीलिम्स का मेरे लिए मेरे ख्याल से बहुत हेल्प होगा। फिर मेरा ऑप्शनल भी प्रीलिम्स के पहले प्रिपेयर्ड नहीं था और मैंने बस फिल कर दिया था फॉर्म में कि हाँ मेरा ऑप्शनल सोशियोलॉजी होगा, लेकिन उसके पहले तक मेरा ऑप्शनल प्रिपेयर्ड नहीं था। प्रीलिम्स जब मेरा हुआ तो I thought that I I am going to clear this examination, so I thought that now I have to prepare for optional as well. So मैंने विकास रंजन सर की कोचिंग ज्वाइन की ऑप्शनल के लिए।
और वहाँ भी मुझे लगा कि ये तो कोर्स चार महीने चलेगा और जब तक ये कोर्स चलेगा तब तक मेरा मेंस भी हो जाएगा। तो तो मैंने सर से वीडियो लेक्चर्स ले लिए और मैंने डेढ़ महीने में अपना पूरा ऑप्शनल ख़त्म किया और फिर उसका रिवीजन और लास्ट के मंथ में टेस्ट सीरीज़। और मैंने मेंस के लिए भी कोई टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन नहीं की, मैंने जिस, जितनी भी अलग अलग कोचिंग थे उनकी टेस्ट सीरीज़ घर पे लाया, खुद सॉल्व किया और प्रीवियस ईयर के जो टॉपर्स थे उनकी सारी कॉपीज़ देखी मैंने कि उन्होंने कैसे आंसर्स लिखे हैं और उनसे बहुत सारा सीखा कि डायग्राम्स कैसे बनाते हैं और फ्लो चार्ट कैसे बनाते हैं और उन सबको अपने आंसर्स में इनकलकेट किया। और टेस्ट सीरीज तो सच मैंने कोई सॉल्व नहीं की, लेकिन मैंने क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा अटैम्प्ट किए और आ, मैं कभी कभी तो around eight to nine hours daily answer writing करता था। मैं जब थक भी जाता था तो सोते सोते मैं लिखता था कि हाँ मैं कुछ लिख रहा हूँ। तो इससे मुझे काफ़ी हेल्प हुई और इससे ये हुआ कि मैंने मेंस में सारे क्वेश्चन अटैम्प्ट किए। मेंस में भी मेरे साथ एक बहुत बड़ा इंसिडेंट हुआ कि मैं जब जी एस वन का क्वेश्चन अटैम्प्ट कर रहा था तो उसमें मैंने फिफ्थ क्वेश्चन का आंसर सिक्स्थ क्वेश्चन में लिख दिया, फिर उसको कट किया तो वो क्वेश्चन मेरा पूरा वेस्ट हुआ, उसको फिफ्थ में लिखा। फिर सेवनटीन्थ का आंसर मैंने गलती से एटीन्थ में लिख दिया और फिर मैंने उसको काटा और फिर सेवनटीन्थ में लिखा। तो आई वाज लिटरली क्राइंग। मैं इधर उधर देख रहा था कि बाकी सबके तो सारे क्वेश्चन अटैम्प्ट हो गए और मेरे दो तीन क्वेश्चन तो ऐसे ही वेस्ट हो चुके हैं। मेरे को मुझे लगा कि अब तो मेरा गेम ओवर है, अब तो मैं ये एग्ज़ाम क्लियर नहीं कर पाऊँगा। तो मैंने कैसे भी करके नाइनटीन और ट्वेंटी आंसर बस ऐसे लिखा मैंने और मैं बाहर आ गया। तो बाहर आके मैं बहुत रो रहा था। मैंने अपने भैया से बात की, पापा मम्मी से बात की, मैंने बोला कि अब मैं टू थ्री फोर में कोई पेपर देने नहीं वाला, मैं आ रहा हूँ इंदौर वापस। तो उन्होंने बोला कि एक ख़राब गया तो गया है, बाकी पेपर दे दो और उसके बाद आ जाओ, कोई टेंशन नहीं, अगला अटैम्प्ट दे देना। तो मैंने सोचा कि ठीक है। फिर मैंने और एनर्जी अपने अंदर वो एनर्जी वो की और उसके बाद मैंने नेक्स्ट पेपर और उसका नेक्स्ट पेपर दिया। और जब मैं मार्क्स आए तो मैंने देखा कि जी एस वन में मुझे हंड्रेड एंड फाइव आए हैं, जो काफ़ी अच्छा स्कोर है। तो वहाँ मुझे लग रहा था कि मेरा बहुत पेपर बेकार चला गया है, पर बाहर आने के बाद मुझे मालूम चला कि नहीं, पेपर तो अच्छा गया है मेरा। तो आप सबके लिए भी मेरे पास दो तीन मैसेजेस हैं जो मुझे इस अपनी छोटी सी जर्नी में, मेरे मेरी एज तो आपसे काफ़ी कम है, I am twenty two years old, so I do not think that I am capable of giving you any advice, but still I have something for you. The first thing is that never underestimate yourself. आप क्या हो, आपका क्या पोटेंशियल है, आप क्या कर सकते हो और आप क्या अपने लाइफ में हासिल कर सकते हो, ये आपको नहीं पता। तो एक बार आप प्रीलिम्स दे के आओ, तब आपको पता चलेगा कि हाँ आपका पोटेंशियल क्या है। अभी आप बहुत डरे हुए माहौल में हो, आपको यहाँ ऐसा हुआ बनाया हुआ है कि नहीं ये एग्जाम एक अटैम्प्ट में क्लियर की नहीं जा सकती, पाँच अटैम्प्ट, छः अटैम्प्ट, फाइव ईयर प्लान लगता है इसमें, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। ये एग्ज़ाम बहुत ईजी है और आप मुझी को देख लो कि फर्स्ट अटैम्प्ट है, ट्वेंटी टू ईयर्स की एज है और ये तो एग्ज़ाम ट्वेंटी वन ईयर्स में, मतलब उसके पहले अटैम्प्ट देने नहीं देते, नहीं तो मैं पहले भी देता। तो ये एग्ज़ाम <laughs> तो ये एग्ज़ाम रियली बहुत ईजी है It can be cracked very easily. बस ये है कि आप यहाँ के जो मिथ्स बनाए हुए हैं उसमें ना फंसें और अटेम्प्ट अच्छे से करें। और सेकंड थिंग ये है कि it always seems impossible until it is done. तो आप प्रीलिम्स क्लियर करोगे तब आपके अंदर ऐसा आएगा कि नहीं यार मेंस लिखते हैं, मेंस भी आराम से क्लियर हो जाएगा। उसके बाद आप इंटरव्यू के सोचोगे कि यार इंटरव्यू में कैसे क्लियर करेंगे, लेकिन इंटरव्यू भी क्लियर होगा। तो एग्जाम तो ईजिली क्लियर हो जाएगा, इसकी कोई टेंशन मत लो। लेकिन अपना फोकस और डिटर्मिनेशन, डिटर्मिनेशन भी नहीं, रूथलेस डिटर्मिनेशन ऐसा होना चाहिए कि जब आप कोई भी चीज़ आप, आप अगर कोई एम बना रहे हो अपने लाइफ में तो ये होना चाहिए कि इसको हम कैसे भी हासिल करें। और अगर एक साल आप फुल ईयर प्रिपरेशन को दे रहे हो तो उसके अलावा दूसरी कोई चीज़ आपकी लाइफ में होनी नहीं चाहिए। मैंने फेसबुक पे मेरे अराउंड 4500 फ्रेंड्स थे, व्हाट्सएप पे भी काफ़ी थाउजेंड्स में कॉन्टैक्ट्स थे क्योंकि मैं स्टूडेंट एक्टिविज्म में था, और इंस्टाग्राम पे फॉलोअर्स थे, लेकिन मैंने सब अपने अकाउंट डीएक्टिवेट किए और डेढ़ साल तक उन अकाउंट्स को ओपन नहीं किया। तो आप अकाउंट्स चला भी सकते हो, लेकिन मेरा ये सजेशन होगा कि जो distractions है, जो आप ची-, जो चीज़ें आपको डिस्ट्रैक्ट कर रही हैं उनको ना करें और जो भी distractions है उनको अवॉइड करें। तो एक मैंने एक वो भी बना रखा था अपना, एक कीवर्ड है मेरा टी एल ए एम। ये टी एल ए एम मैंने प्रीलिम्स के पहले बनाया था। मेरे फ्रेंड्स पूछते थे कि इसका मतलब क्या है, मतलब क्या है, तो मैंने कहा था कि मेरा जो एग्जाम जब क्लियर हो जाएगा तो मैं बताऊंगा। तो इस टी एल ए एम का मतलब है टॉक लेस एक्ट मोर। तो बातें कम करो कि मैं ये कर लूँगा, वो कर लूँगा, एग्जाम क्लियर कर लूँगा, ये आज खत्म कर दूंगा, नितिन सिंघानिया कल खत्म, एन सी ई आर टी परसों खत्म। तो बातें कम करो, काम ज़्यादा करो, क्योंकि काम करने का ज़्यादा टाइम है इसमें। एक साल में कुछ ज़्यादा हो नहीं सकता, लेकिन जितना हो सकता है आप करने की कोशिश करो। और at least I would like to say at last that बाधाएं आती हैं आएँ, घिरे प्रलय की घोर घटाएं, पाँवों के नीचे अंगारे, सर पर बरसे यदि ज्वालाएं, निज हाथों में आग लगाकर हंसते हंसते जलना होगा, कदम मिलाकर चलना होगा, कदम मिलाकर चलना होगा। धन्यवाद।